Hello friends, welcome to government job genuine notification YouTube channel. आज इस वीडियो में हम cyber security course के बारे में जानेंगे। Cyber security course क्या है, इससे जुड़े हुए, अ, सारे पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। अगर आप इस फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन सभी पॉइंट्स को हम स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। Like what is cyber security, cyber security क्या है, टाइप्स ऑफ कोर्सेज, कितने टाइप्स के कोर्सेज इसमें आप कर सकते हैं, एलिजिबिलिटी, एडमिशन प्रोसेस, फीस, इन, अ, जो यूनिवर्सिटीज़ हैं या इंस्टीट्यूट्स हैं कौन-कौन से हैं जहां से आप कर सकते हैं। कुछ के नेम मैं आपको सजेस्ट करूंगी इस वीडियो में। ओपन यूनिवर्सिटीज़ कौन-कौन सी हैं जहां से आप कर सकते हैं एंड जॉब पोजीशंस क्या रहेगी अगर आप ये कोर्स कर लेते हैं। तो ये सारे पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे। सो अगर आप इस फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं देन वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में इंटरेस्ट रखते हैं, इंटरनेट में आपका इंटरेस्ट है, देन आप cyber security course कर सकते हैं। इस फील्ड में आप अपना करियर बना सकते हैं। इसमें आप, अ, इंटरनेट सिक्योरिटी के बारे में स्टडी करते हैं, साइबर क्राइम को कैसे रोका जाए। आजकल सभी कंपनीज ऑफिसेज में, चाहे वो प्राइवेट हो या गवर्नमेंट, सभी जगह कंप्यूटर का यूज हो रहा है और जो भी सारा डेटा रहता है कंपनी का या ऑफिसेज का, जो भी डिपार्टमेंट्स हैं, उन सभी का जो डेटा है वो कंप्यूटर में सेव रहता है। इसी डेटा की सिक्योरिटी भी ज़रूरी है, जिसके लिए cyber security एक्सपर्ट की ज़रूरत होती है। और अगर आप भी cyber security एक्सपर्ट बनना चाहते हैं तब आप भी cyber security course कर सकते हैं और इसमें बहुत से कोर्सेज भी अवेलेबल हैं जिनको आप, अ, जो भी कोर्स आप करना चाहें आप अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। ओके, सो वैसे इसका अगर हम देखें तो काफ़ी डिमांड आगे बढ़ने वाली है क्योंकि सभी जगह कंप्यूटर का यूज़ है, इंटरनेट का यूज़ है, डिजिटलाइजेशन हो गया है। अब अगर आप इंटरेस्ट रखते हैं इस फील्ड में देन आप ये कोर्सेज कर सकते हैं और इस फील्ड में आप अपना करियर बना सकते हैं। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि कौन-कौन से कोर्सेज हैं, कितने टाइप्स के कोर्सेज हैं जो आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। सो, यहाँ पर आप देख रहे हैं types of courses. First certificate course. अगर आप सर्टिफिकेट लेवल का कोर्स करना चाहते हैं तब इस फील्ड में आपको स-, अ, सर्टिफिकेट कोर्स भी अवेलेबल है। डिप्लोमा कोर्स अगर आप करना चाहते हैं डिप्लोमा कोर्स कर सकते हैं। Under graduate course after 12th अगर आप इसका अंडर ग्रेजुएट कोर्स करना चाहते हैं तो ये कोर्स भी आप कर सकते हैं। Post graduate course and P H D. So यहाँ पर आपको सर्टिफिकेट कोर्स से लेकर के डॉक्टर डिग्री तक के, अ, कोर्सेज अवेलेबल हैं। आप इसमें से कोई भी कोर्स जिसमें आप इंटरेस्ट रखते हैं या जिस लेवल पर आपकी जो भी क्वालिफिकेशन है उस हिसाब से आप ये कोर्स चूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम कुछ अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज देखेंगे जिनको आप आफ्टर 12th कर सकते हैं, जिसमें कि फर्स्ट है BSc in cyber security, second है BE information technology with IBM, third BTech in computer science engineering with cyber security and quick heal, BTech in computer science engineering with cyber security and forensic.
BCA honours in cyber security, IT management and cyber security. So ये कुछ अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज हैं जिनको अगर आप करना चाहें आफ्टर 12th तो आप इसमें से कर सकते हैं। इसके बाद अब हम जानेंगे एडमिशन प्रोसेस क्या रहती है। तो अगर आप इन कोर्सेज में एडमिशन चाहते हैं तो डायरेक्ट एडमिशन भी आप ले सकते हैं, लेकिन कुछ यूनिवर्सिटीज़ या इंस्टीट्यूट हैं जहां पर आपको एंट्रेंस, एंट्रेंस एग्जाम आपको मोस्टली देना पड़ेगा, ठीक है। सो यहाँ पर अगर हम, अ, कुछ एंट्रेंस एग्जाम देखें तो J E E mains, NEET and J E T JET. So ये कुछ एंट्रेंस एग्जाम है जिनको आप क्लियर करके इस फील्ड में आप कोर्स कर सकते हैं। इसके बाद हम देखेंगे एलिजिबिलिटी। तो एलिजिबिलिटी इसमें 12th पास है, आप साइंस से यानी कि P C M, physics chemistry mathematics से अगर आपने 12th कंप्लीट कर लिया है देन आप इस फील्ड में अपना करियर बना सकते हैं। आफ्टर 10th भी आप इसमें कुछ वोकेशनल कोर्सेज हैं जो कि आप कर सकते हैं। सो आफ्टर 12th अगर आप चाहते हैं इस फील्ड में तो आप ग्रेजुएट, जैसा कि मैंने बताया बहुत से कोर्सेज अवेलेबल हैं, आप कोई भी कोर्स चूज़ कर सकते हैं, लेकिन post graduate course and doctoral के लिए, अ, अलग क्वालिफिकेशन है, क्योंकि पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए आपका ग्रेजुएशन होना जरूरी है एंड पीएचडी के लिए आपका पीजी होना जरूरी है। Okay, so under graduate course, certificate course या अंडर ग्रेजुएट जो डिप्लोमा कोर्सेज हैं वो आप आफ्टर 12th कर सकते हैं। नेक्स्ट अब हम जानेंगे इसके लिए आपको फ़ीस क्या पे करनी पड़ सकती है। तो देखिए यहाँ पर हम सिर्फ एक एवरेज लेकर चल रहे हैं कि आपको लगभग 1 लाख से 3 लाख तक का आपका खर्चा आ सकता है, क्योंकि जो फीस है वो कॉलेज पर डिपेंड करेगा, जिस भी यूनिवर्सिटी से या इंस्टीट्यूट से आप कर रहे हो। सो ये अलग-अलग इंस्टीट्यूट में अलग-अलग हो सकता है। ओके, एक एवरेज है कि आप 1 लाख से 3 लाख तक, क्योंकि सर्टिफिकेट कोर्सेज भी हैं, डिप्लोमा कोर्सेज भी हैं, पीजी भी है, पीएचडी भी है, तो 1 लाख से लेकर के 3 लाख तक का आपका आई थिंक ये कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। सो आप जहाँ से भी करना चाहते हैं एक बार वहाँ पर कंफर्म कर लीजिएगा फीस आपको क्या पे करनी होगी। नेक्स्ट हम हम देखेंगे, अ, कुछ यूनिवर्सिटीज़ के नेम मैं आपको यहाँ पर सजेस्ट करूँगी जहाँ से आप ये कोर्स कर सकते हैं, जिसमें फर्स्ट है कालीकट यूनिवर्सिटी, नेक्स्ट है NIELIT university, N I E L I T, Hindustan institute of technical and science Chennai की है ये, M I T university Jaipur, Swami Vivekananda university S V U Kolkata, Sharda university greater Noida. So ये कुछ इंस्टीट्यूट हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ से आप ये कोर्स कर सकते हैं। इसके अलावा अब हम नेक्स्ट देखेंगे कुछ ओपन यूनिवर्सिटीज़ के नेम जहाँ से आप करना चाहें तो आप कर सकते हैं, जिसमें कि फर्स्ट है Indira Gandhi national open university, second Uttarakhand open university Haldwani and Netaji Subhash open university. So ये कुछ ओपन यूनिवर्सिटीज़ हैं, अगर आप ओपन से करना चाहते हैं देन आप इन यूनिवर्सिटीज़ से कर सकते हैं।
इसके बाद अब हम देखेंगे अगर आप ये कोर्स कंप्लीट कर लेते हैं तो आपका जो जॉब प्रोफाइल है या जॉब रोल आपकी क्या रहते हैं, किस तरह से आपको जॉब मिलती है। तो यहाँ पर आप computer specialist, information technology officer, security officer, security auditor, application security officer, security analyst, इस तरह की और भी जो प्रोफाइल्स हैं, जैसा कि मैंने बताया cyber security expert. सो ये आपकी क्वालिफिकेशन आपने किस तरह, किस लेवल का आपने कोर्स किया हुआ है उस पर डिपेंड करेगा। आप सर्टिफिकेट लेवल के कोर्स कर रहे हैं, डिप्लोमा लेवल का कोर्स किया है, अंडर ग्रेजुएट है ओनली, या आपने पीजी किया है और पीजी के बाद भी अगर आप पीएचडी कर लेते हैं तो आपके ज़्यादा चांसेस रहते हैं, क्योंकि पीएचडी करने के बाद आप एक एक्सपर्ट, जो जैसे कि अभी मैंने बताया cyber security expert आप बन सकते हैं। सो ये आपके कोर्स पर डिपेंड करेगा। सो friends, आज के इस वीडियो में हमने जाना cyber security फील्ड में अगर आप अपना करियर बनाना चाहते हैं तो कौन-कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं, cyber security क्या होता है एंड इसकी कितनी, अ, किस तरह से आप जॉब ले सकते हैं, जॉब पोजीशंस क्या रहेंगी, ये सारी एंड टॉप यूनिवर्सिटीज़ या फिर ओपन यूनिवर्सिटी के बारे में हमने इस वीडियो में डिस्कस किया। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल रहा हो और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है और इसी तरह के और भी वीडियोस अगर आप चाहते हैं कोर्सेज से रिलेटेड, जॉब प्रोफाइल से रिलेटेड या, अ, एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड, तब आप कमेंट कर सकते हैं। ये जो भी मैं सारे वीडियोस अभी अपलोड कर रही हूँ कोर्सेज से रिलेटेड या जो भी मैं आप सभी को बता चुकी हूँ, ये कमेंट से ही पिक किए जा रहे हैं टॉपिक एंड वीडियो अपलोड कर रही हूँ। तो आप, अ, जिस भी टॉपिक से रिलेटेड अगर आप वीडियो चाहते हैं तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अ, मैं जल्द से जल्द वीडियो अपलोड करने की कोशिश करूंगी। आपके जो भी टॉपिक्स वाइज हैं एक एक करके मैं वीडियो अपलोड कर रही हूं, तो हो सकता है कि किसी का पहले किसी का लेट हो जाए, लेकिन हाँ ये सारे टॉपिक्स आपके कमेंट से ही पिक किए जा रहे हैं। सो अगर आप भी किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स के बारे में डिटेल चाहते हैं ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा एंड वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और उसके बाद आपको बेल आइकन को प्रेस करना होगा। बेल आइकन के ऑल ऑप्शन पर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे सारे वीडियोस के notification आपको टाइम से मिल सकेंगे। Thank you.